नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में एक बड़े राजनीतिक बदलाव की चर्चा के बीच अब भारतीय जनता पार्टी के तरफ से भी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बीजेपी के दो बड़े कद्दावर नेता मंत्री हैं अभी बिहार सरकार में शाहनवाज हुसैन और रविशंकर प्रसाद को दिल्ली तलब किया गया है। जिस प्रकार से बिहार में नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को लेकर पिछले कई दिनों से चर्चाएं चल रही हैं और जिस प्रकार से आरजेडी और जेडीयू ने अपने विधायकों को पटना बुला लिया है, विधायक दल की बैठक करनी है, ऐसे में अब बीजेपी की भी नजरें इन तमाम घटनाक्रम पर बनी हुई है और दिल्ली बुला लिए गए हैं शाहनवाज हुसैन और रविशंकर प्रसाद। पूरी खबर ली जाएगी कि आखिरकार बिहार में अब हो क्या रहा है, आखिरकार नीतीश कुमार ने बीजेपी का साथ छोड़ने का मन क्यों बनाया, जबकि बीजेपी के बड़े नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने और साथ ही साथ गृह मंत्री अमित शाह ने जब वो पिछले दिनों पटना पहुंचे थे तो खुल्लम खुल्ला यह ऐलान किया था कि 2024 और 2025 का दोनों ही चुनाव वो नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ेगी। लेकिन जैसे ही जेपी नड्डा और अमित शाह वापस दिल्ली लौटते हैं, बिहार में एक बड़ा खेला शुरू हो जाता है। पहले आरसीपी सिंह को किनारे किया जाता है, इस प्रकार के आरोप लगाए जाते हैं कि उन्हें त्यागपत्र पार्टी से देना पड़ता है और उसके बाद जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष लल्लन सिंह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीधे सीधे कहते हैं कि आरसीपी सिंह का तन कहीं और था और मन कहीं और था। सीधे सीधे अप्रत्यक्ष तौर पर बीजेपी पर हमला करते हैं और उसके बाद 2020 चुनाव का जिक्र करते हुए चिराग मॉडल का भी जिक्र करते हैं और कहते हैं कि किस प्रकार से जेडीयू की सीटों को कम करने के लिए षड्यंत्र रचा गया और एक बार फिर अप्रत्यक्ष तौर पर निशाना बीजेपी पर था। और उसके बाद से ही ये कयास बिहार की राजनीति में लगने लगे थे कि अब बिहार में बहुत कुछ बदलने वाला है और जेडीयू, आरजेडी और कांग्रेस ने अपने विधायकों को पटना बुला लिया, विधायक दल की बैठक होने लगी। मंगलवार को बहुत कुछ तय होगा, लेकिन उसके पहले सोमवार को ही जो बीजेपी नेतृत्व है उसने अपने दो कद्दावर नेताओं को शाहनवाज हुसैन और रविशंकर प्रसाद को दिल्ली बुलाया है। आखिरकार बीजेपी अब क्या करेगी, सत्ता उसके हाथ से जाती नजर आ रही है। क्या बिहार में बीजेपी सत्ता से बेदखल हो जाएगी? क्या नीतीश कुमार को पीछे करने की कोशिश में बीजेपी खुद सत्ता से पीछे हो जाएगी। इन तमाम घटनाक्रम पर बीजेपी की नजर है और निश्चित तौर पर बीजेपी एक बड़ी पार्टी है, इतनी आसानी से सत्ता छोड़ दे ये मुमकिन नहीं है। तो जो भी कुछ जुगाड़ लगेंगे वो भी आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है एक बार फिर से विधायकों को दूसरे दूसरे जगहों पर भेजने का जो रिवाज देखने को राजनीति में मिलता है वो कहीं मिलना शुरू हो जाए। शायद इसीलिए जेडीयू और आरजेडी अपने अपने विधायकों को लेकर पटना में बैठ गए हैं और उन्हें साफ तौर पर हिदायत दी गई है कि पटना नहीं छोड़ना है, यानी कि जब तक कि पूरा खेल ना हो जाए विधायक पटना नहीं छोड़ेंगे। क्योंकि बीजेपी जिस प्रकार से राजनीति करती है, जिस प्रकार से बीजेपी पर आरोप लगते हैं कि विधायकों को तोड़ने और जोड़ने में वो बहुत माहिर है, तो जेडीयू और आरजेडी जरा भी मौका देना नहीं चाहती है बीजेपी को। और बिहार में एक बड़ा सत्ता परिवर्तन आपको अब बहुत जल्द देखने को मिलेगा, बहुत जल्द इसका ऐलान होने वाला है। लेकिन बीजेपी क्या करेगी ये भी एक बड़ा सवाल है और इस पर भी नजरें बनी हुई हैं। दिल्ली बुलाए गए हैं दो कर, बड़े कद्दावर नेता, क्या कुछ आगे बीजेपी का स्टैंड होगा ये देखने वाली बात होगी। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।